सो हेलो गाईज कैसो सब आगे और एक वीडियो लेकर गाईज आज का वीडियो उन बंदू के लिए होने वाली है जो स्नाइबर चलाना पसंद करते हैं गाईज इस वीडियो में आपको पेस्ट स्नाइबर क्रेक्टर कंबिनिसन बताऊंगा जिसका यूज करके आप इजली ग यूज करके आप उसको वाल के पीछे से भी मार सकते हो और ये करेक्टर वाल के पीछे ख़ड़ा एनमी का लोकेशन भी बताते रहता है जिससे आप इजली बंदे को मार दिया नंबर दो पे आता अपना टकला करेक्टर अरे-अरे मेरा मतलब राफियल करेक्टर एक स्नाइ इस एक गली मार के दूसरा गुली मार दे तो उसे पताने हो यहां पर मैं दो-दो बंदे के होते हो फ़ले एक को डाउन करता बीना लोकेशन बता है फिर इसे वे एक गली और खत्तब गास तीस्रे नमर पर मोको काड़क्टर होने वाली है यहां इस क्लिशन का बलीटि आप आपको सबसे पता ही होगा, इस character तो यूज़ करके आप बंदों का location जान सबसे 5 seconds और उस बंदे का location आपके square को भी लिखता है और चौते नमबर पर उत्थों character होने वाला है, इस character का use सबसे ज्यादा 1v4 situation में आता है या फिर एक से ज्यादा बंदे आप पर रस करते हो, और आप उनके एक बंदे को down कर दो, तो उनके बाकी के member का moment spirit slow हो जाता है यहाँ पर देखो guys, मैं उसे एक कॉम का गोली मारता हूँ, फिर भी मर जाता हूँ, फिर उसका देखो, मोमेड इस पे slow हो जाएगा, जिसके करने वह भी मर जाएगा और guys, पेट में आपको use करना है rocky pet, यह आपके character को जल्ली charge करने में help करता है hopefully guys, वीडियो आपको पसंद आई होगी, guys, चैनल पे नहीं होगा तो चैनल को subscribe कर लेजएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो का like कर दीजएगा मिलते हैं कल और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के रादे रादे